आप सबको डॉक्टर रजनी रमन झा सह आचार्य संस्कृत विभाग राजकीय महारानी सुदर्शन कन्या महाविद्यालय बीकानेर का नमस्कार स्वीकार हो। हमने रघुवंश में छत्तीस श्लोकों का पारायण कर लिया जिसमें अंतिम श्लोक यह था कि वह सिंह कहता है कि ये सामने जो देवदारू का वृक्ष है, इसको देख रहे हो, इस यह पार्वती के स्तनों से निःसृत दूध के रस को जानने वाला है। यानी कि जिस तरह से कुमार कार्तिकेय को माता पार्वती ने अपना दूध पिलाया, उसी तरह से इस देवदारू पर्वत को भी आ, माता पार्वती ने अपना दूध देकर सींचा है। तो यह बात हुई। अब इससे आगे चलते हैं हम। कहते हैं कंडूयमानेन कटम कदाचित वन्यद्वीपेनोन्मथिता त्वगस्य अथेन मद्रेस्तनया शुशोच सेनान्यमालीढमिवासुरास्त्रैः सुरास्त्रैः। कदाचित कटम कंडूयमानेन वन्यद्वीपेन अस्य त्वक उन्मथिता। अथ अद्रेह तनया असुरास्त्रैः आलीढम सेनान्यम इव एनम शुशोच। यह अन्वय हुआ। अन्वय से अर्थ करने में थोड़ी सरलता हो जाती है। तो क्या कहा? कदाचित कटम कंडूयमाने न कभी ऐसा हुआ था कि अपने कट को, ये अपने इस हिस्से को कंडूयमानेन खुजलाते हुए, रगड़ते हुए, जैसे हाथी है ना, हाथी दूसरे दूसरे जानवर पेड़ में जाकर अपने शरीर को रगड़ते हैं ना, तो उसी तरह से हाथी जो है वो अपने इस कपोल प्रदेश को, गालों को आ, क्या कर रहा है, रगड़ रहा था। तो क्या हुआ कि आ, उस हाथी के द्वारा वन्य द्वीपेन अस्य, इस पेड़ की, ये जो सामने देवदारू का पेड़ है, इसकी त्वक, इसकी त्वचा यानी इसकी छाल, इसकी जो छाल थी वह क्या हुई, उन्मथिता, उखड़ गई। कभी एक हाथी इस देवदारू पेड़ से अपने गालों को रगड़ रहा था, ऐसे रगड़ रहा होगा। तो क्या हुआ कि जब वह रगड़ रहा था तो उससे उस पेड़ की छाल उखड़ गई, उन्मथिता। अथ अद्रेह तनया, तब फिर अद्रेह तनया, अद्रि कहते हैं पर्वत को और तनया कहते हैं बेटी को। तो अद्रेह तनया कौन है, पर्वत की बेटी कौन है, पार्वती। तो पार्वती ने एनम शुशोच, इसके विषय में बहुत शोक किया, इस पेड़ को लेकर बहुत शोक किया कि किसने इसकी छाल जो है वह उखाड़ दी। और कितना सोच किया, शोक किया, तो देखो ये बताते हैं <coughs> असुरास्त्रैः असुरों के अस्त्र से आलीढ़म घायल कर दिए गए हैं सेनान्यम कार्तिकेय। मानो असुरों के अस्त्र से घायल कर दिए गए हैं कार्तिकेय। इतना शोक किया माता पार्वती ने। जैसे स्वाभाविक है कि असुरों के अस्त्र से जब कार्तिकेय घायल हुए होंगे तो माँ को शोक होना स्वाभाविक है। तो कितना शोक हुआ होगा? उतना ही शोक किया इस पेड़ की छाल जब उखड़ गई, उस हाथी के द्वारा अपने गालों को रगड़ने से इस देवदारू पेड़ की जो छाल उखड़ गई, उसके लिए माता पार्वती ने उतना ही शोक किया जितना कि वह उन्होंने कुमार कार्तिकेय के असुरों के द्वारा किए गए अस्त्र प्रहार से घायल होने पर किया था। यानी दोनों को बराबर माना, दूध से सींचा इस वृक्ष को और इसकी छाल उखड़ जाने से शोक किया, जैसे कि कार्तिकेय के घायल होने पर किया था। तो यानी पुत्र के बराबर दर्जा दिया इसको, इस वृक्ष को। तो आगे कहते हैं, तदा प्रभृत्ये वनद्वीपानां त्रासर्थमस्मिन्निहमद्रिकुक्षौ व्यापारितः शूलभृता विधाय सिंहत्वमङ्कागत सत्त्ववृत्ति। तदा प्रभृति एव शूलभृता वनद्वीपानां त्रासार्थम अंकागत सत्त्ववृत्ति सिंहत्वं विधाय अस्मिन् अद्रिकुक्षौ अहं व्यापारितः। तब से ही, तदा प्रभृति, तब से ही शूलभृता, शूलभृता का तो शूलभृता मतलब शूल धारण करते हैं जो, यानी भगवान शंकर ने। वनद्वीपानाम त्रासार्थम, जंगली हाथियों को डराने के लिए, जंगली हाथियों को त्रस्त करने के लिए, अंकागत सत्ववृत्तिम, जो पशु मेरे अंक में आ जाए, मेरे पास आ जाए, उस पर अपनी जीविका चलाने के लिए, सिंहत्वम विधाय, मुझे सिंह रूप देकर, अस्मिन इस अद्रिकुक्षौ, हिमालय की तराई में, इस पर्वत की तराई में, उपत्यका में अहम व्यापारितः मुझे लगा दिया गया। तदा प्रभृति जब उस वृक्ष की छाल उखड़ी और माता पार्वती ने शोक किया, तब भगवान शिव ने क्या किया कि मुझे सिंहत्व प्रदान किया, मुझे सिंह बनाया और आ, मुझे यहाँ स्थापित कर दिया। दो बातें हैं, एक तो क्या कि वे जो जंगली हाथी आकर यहाँ रगड़ते हैं अपने शरीर को देवदारू पर, उनको डराने के लिए, सिंह से डरते हैं हाथी, तो उनको डराने के लिए। अब फिर बात रही कि मेरा भोजन कैसे चलेगा, तो कहते हैं कि जो पशु मेरे अंक में मेरे पास आ जाएगा उसको मारकर मैं खा सकता हूँ, ऐसी वृत्ति दे दी उन्होंने, ऐसी आजीविका दे दी मुझे, और उसके बाद मुझे यहाँ पर स्थापित कर दिया। कहाँ पर? यहाँ इसी देवदारू वृक्ष की रक्षा के लिए हिमालय की उपत्यका में, हिमालय के निचले भाग में मुझे व्यापारितः मुझे कार्य में लगा दिया गया। तो इसलिए यह काम मेरा है यहाँ की रक्षा करना, और मैं यहाँ की रक्षा करूँगा। अब आगे कहते हैं तस्यालमेषा क्षुधितस्य तृप्त्ये प्रदिष्टकाला परमेश्वरेण उपस्थिता शोणित पारणा पारणा में सुरद्विषश्चान्द्रमसी सुधेव। क्षुधितस्य तस्य मे तृप्त्ये अलम परमेश्वरेण प्रदिष्टकाला एषा शोणित पारणा सुरद्विषः चांद्रमसी सुधा इव उपस्थिता। क्या कहा? क्षुधितस्य तस्य में, जो मैं क्षुधित था, भूखा हूँ, भूखा हूँ, मुझ जैसे भूखे के की तृप्ति के लिए अलम पर्याप्त परमेश्वरेण भगवान शिव ने प्रदिष्ट काला, प्रदिष्ट काला मतलब जो समय मेरा निश्चित किया था, वह ऐसा यह जो नंदिनी गाय है, यह <coughs> शोणित पारणा, शोण खून का भोजन देने वाली सुरद्विषः, सुरद्विषः मतलब राहु को जैसे चांद्रमसी सुधा, चंद्रमा चंद्रमंडल में स्थित अमृत मिल जाए, वैसे ही यह उपस्थित हो गई। सीधा अर्थ भी आपको नहीं समझ में आएगा। मैं भूखा हूँ, क्षुधितस्य तस्य, ऐसा मैं भूखा हूँ, मेरी तृप्ति के लिए, मेरी भूख बुझाने के लिए, यही तो अर्थ हुआ। आ, यह बताए हुए भोजन के समय प्रदिष्ट काला, जो समय निश्चित किया गया था कि भाई समय मतलब शर्त, जो समय मतलब काल ही नहीं, समय मतलब शर्त, प्रदिष्ट काला। जो शर्त क्या थी कि आ, कि तुम्हारे अंक में, तुम्हारे पास जो पशु आ जाएँगे उसको मारकर खा सकते। तो प्रदिष्ट काला, बताए गए हुए समय के अनुसार, बताई गई हुई शर्त के अनुसार, या समय, मेरा समय हो गया भोजन करने का तो ठीक, जैसे कि विधाता ने भेज दिया प्रदिष्ट काला, विधाता के द्वारा निश्चित किए गए समय पर यह गाय ऐसा, यह गाय परमेश्वरेण उपस्थिता, भगवान ने मेरे लिए, शिव ने मेरे लिए उपस्थित कर दी। भगवान शिव के द्वारा जो मेरा निश्चय किया गया था, जो समय निर्धारित किया गया था, ऐसी यह गाय ऐसे समय पर मेरे पास आ गई। और आगे क्या कहते हैं कि यह गाय ऐसा शोणित पारणा, यह गाय कैसी होगी मेरे लिए? तो इसके खून से, शोणित मतलब लहू से, मैं क्या करूँगा? पारणा, अपने उपवास का अंत करूँगा। पारणा कहते हैं जब हम भूखे होते हैं ना, उपवास करते हैं तो थोड़ा कुछ खा पी कर जो व्रत खोलते हैं उसको पारणा कहते हैं। तो अब चूंकि यह गाय मेरे जैसे भूखे के पास आ गई है तो शोणित पारणा, इसकी, इसके लहू से मैं पारणा करूँगा, अपना व्रत खोलूँगा, ये तात्पर्य। और यह गाय कैसे आ गई है मेरे पास? तो सुरदुषः चांद्रमसी सुधा इव, <coughs> जैसे देवताओं का जो शत्रु है राहु, राहु, राहु के लिए चांद्रमसी सुधा इव, चंद्रमा के की सुधा के समान, चंद्रमा के, चंद्रमा के अमृत के समान, चंद्रमा की किरणों के समान इव उपस्थिता, यह उपस्थित हो गई है। जैसे राहु जाता है ना ग्रसने, ऐसा मानते हैं ना कि सूर्य और चंद्रमा को राहु ग्रसता है, तो स्वाभाविक है कि चंद्रमा जो है उससे डरेगा, तो डरेगा तो दूर जाना चाहेगा। लेकिन कभी ऐसा हो कि चंद्रमा की किरणें चल के राहु के पास आ जाएं, उसके अमृत, चंद्रमा की किरणों को उसका अमृत माना गया, अमृता है ना, तो वो चल के स्वयं ही आ जाए राहु के पास, तो और अब इससे अच्छी बात क्या हो सकती। तो उसी तरह से यह गाय जो है, जिसके रक्त से मैं अपना व्रत खोलने वाला हूँ, यह गाय चल के मेरे पास आ गई है।
इसलिए अब मैं इसका भोजन करूँगा, इसको खाऊँगा। आगे कहते हैं, स त्वं निवर्तस्व विहाय लज्जाम गुरोर्भवान दर्शित शिष्य भक्ति शस्त्रेण रक्ष्यम यदशक्य रक्ष्यम न तद्यश शस्त्रभृताम क्षिणोति। स त्वम ऐसा तुम लज्जाम विहाय निवर्तस्व, अपनी लाज को छोड़कर चले जाओ। भवान गुरो दर्शित शिष्य भक्ति है, आपने गुरु, अपने गुरु के प्रति अपने शिष्य के रूप में भक्ति दिखा दी। गुरु आपके वशिष्ठ हैं, उनके प्रति जितनी भक्ति दिखानी थी उतनी भक्ति आपने दिखा दी। भगवान गुरु दर्शित शिष्य भक्ति, शिष्य की भक्ति जितनी होनी चाहिए वह आपने दिखा दी। यद रक्षम शस्त्रेण अशक्य रक्षम तत्शस्त्रभृताम यशः न क्षिणोति। जो रक्षणीय वस्तु शस्त्र के द्वारा रक्षा के योग्य नहीं है, रक्ष्यम यद रक्ष्यम जो रक्षणीय वस्तु है, शस्त्रेण अशक्य रक्षम, शस्त्र के द्वारा उसकी रक्षा नहीं हो पा रही है, तो तत् शस्त्रभृताम यशः न क्षिणोति, वह शस्त्र धारण करने वाले के यश को कम नहीं करता है, करती है। जो वस्तु शस्त्र के द्वारा रक्षणीय है, यानी जिसकी रक्षा शस्त्र के द्वारा करनी चाहिए, यदि वह शस्त्र के द्वारा रक्षित नहीं हो पाती है, मतलब वो संभव नहीं है उसको शस्त्र के द्वारा उसकी रक्षा करना, तो शस्त्र धारण करने वाले का यश क्षीण नहीं होता है। मतलब मतलब यह हुआ कि यह जो गाय है, इसकी राजा जो है शस्त्र से रक्षा करना चाहते हैं सिंह को मारकर, लेकिन अब सिंह ने ऐसी स्थिति बना दी कि राजा का हाथ चिपक चिपका हुआ है, अब सिंह बोले जा रहा है, तो वह यह कहता है कि यह गाय शस्त्र से जरूर रक्षणीय थी, लेकिन शस्त्र से तो अब तुम इसकी रक्षा कर नहीं पाओगे, तो इसकी रक्षा नहीं कर पाओगे तो इसके लिए तुम्हें लज्जा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जो शस्त्र के द्वारा रक्षणीय है और उसकी रक्षा नहीं हो पाती है तो इससे शस्त्रधारियों का यश क्षीण नहीं होता। ये नहीं कह सकते कि आपने उसकी रक्षा नहीं की, जब संभव ही नहीं था शस्त्र से रक्षा करना तो कैसे रक्षा कर, इसलिए तुम्हारा यश क्षीण नहीं होगा। तुमने गुरु के प्रति अपनी भक्ति भी दिखा दी, अब लज्जा छोड़कर वापस चले जाओ, इतना कहा सिंह ने। तो आज इतना ही, शेष हम आगे देखें। धन्यवाद।